परम पूज्य बोधिसत्व बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर ने तीसरी प्रतिज्ञा हमें यह दिलाई कि मैं गौरी, गणपति और हिंदू धर्म के किसी भी देवी देवता की कभी पूजा नहीं करूँगा, नहीं उन्हें मानूँगा। तो मैं ये मानता हूँ, ये प्रतिज्ञा भी बाबा साहब ने बहुत सोच समझ के हमें दिलाई। आखिर ये सब कुछ हिंदू धर्म और ब्राह्मणवाद के आधार बिंदु है ना। ये सारे गौरी, गणपति, ये जितने भी देवता हैं, ये सारे के सारे देवता और 33 करोड़ देवता ब्राह्मणवाद में, हिंदू धर्म में बताए जाते हैं। लेकिन इनमें से किसी भी 33 करोड़ में से किसी भी एक भी देवी देवता का आँख में कभी एक आँसू नहीं आया, कभी उनकी आँखों में नमी नहीं आई, कभी उन्हें दिखाई नहीं दिया कि करोड़ों लोगों पर उसी के बनाए हुए लोग, जिसको वो कहते हैं कि ईश्वर ने हमें बनाया है, वही लोग अन्याय और अत्याचार कर रहे हैं। कभी उन्हें दिखाई नहीं दिया, कभी उनके मन में यह बात नहीं आई कि भी अन्याय अत्याचार क्यों होने दे हैं। अगर ईश्वर है तो उसे अन्याय और अत्याचार को खत्म करना चाहिए। इसी की तो हम कल्पना करते हैं, इसी की तो हम उससे मानता रखते हैं। लेकिन उस ईश्वर ने कभी भी इस अन्याय और अत्याचार को खत्म नहीं किया, बल्कि चुपचाप देखता रहा। और इससे यह साफ जाहिर होता है कि ये ईश्वर नाम का केवल ढकोसला है जो ब्राह्मणवाद ने बनाया है और कुछ नहीं है। जिसे हम देवी देवता बोलते हैं, जिन्हें हम ईश्वर बोलते हैं, उन्हें अन्याय और अत्याचार ये दिखाई देना चाहिए, उन्हें न्याय के हक की बात करनी चाहिए, जो अन्याय करे उसे दंड देना चाहिए और न्याय की प्रतिष्ठा करनी चाहिए। यही तो हम मानते हैं कि ईश्वर सब कुछ अच्छा करता है। लेकिन ये करोड़ों, 33 करोड़ की संख्या में जो देवी देवता हैं, गौरी, गणपति इत्यादि, न जाने कितने नाम हैं, ये सारे के सारे एक साल नहीं, दो साल नहीं, दस साल नहीं, हजारों साल तक ये अन्याय अत्याचार होता रहा और उसे ये देखते रहे। अगर देश की आबादी करें तो 1930 में भारत की आबादी लगभग 30 करोड़ थी, 33 करोड़ के लगभग थी, तो एक देवता के हिस्से में एक ही व्यक्ति आता था। एक देवता जो ईश्वर का रूप है, जो ईश्वर ही है, कम से कम एक व्यक्ति के दुख दर्द तो ठीक कर सकता था। लेकिन सारे के सारे देवता यूँ ही चुपचाप बैठे रहे, आँखों पर पट्टी बांधकर। किसी ने इतना अन्याय, इतना अत्याचार होता रहा, उसके विषय में कभी एक बात नहीं कही। तो इससे साफ जाहिर होता है कि ईश्वर नहीं है, ये केवल ब्राह्मण का, ब्राह्मणवाद का खड़ा किया ढकोसला है। ईश्वर का नाम लेकर लोगों पर अन्याय और अत्याचार सदैव करते रहने का एक षड्यंत्र है। इसीलिए बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर ने कहा कि गौरी गणपति इनमें से किसी भी देवी देवता को कभी नहीं मानेंगे, नहीं इनकी पूजा करेंगे।